MS Word 2016 के इस अध्याय में फ़ाइल टैब के अंतर्गत आज आप सीखेंगे नई फ़ाइल लाना, फ़ाइल को save करना, फ़ाइल ओपन करना और save as ऑप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।
यहाँ पर हमने MS Word 2016 ओपन करके रखा है। सबसे पहले हम फ़ाइल टैब के अंतर्गत आने वाले ऑप्शंस को एक एक करके समझेंगे। यहाँ हम आपको बता दें कि ये जो फ़ाइल टैब आप देख रहे हैं, MS Word 2007 में ये ऑफ़िस बटन के नाम से होता है। MS Word में नई फ़ाइल लाने के लिए shortcut key control plus N press करें या फिर फ़ाइल टैब में जाकर न्यू पर क्लिक करें। आप चाहें तो यहाँ से टेम्पलेट्स चुन सकते हैं और यदि आपको यहाँ दी हुई टेम्पलेट्स के अलावा कोई और टेम्पलेट सर्च करनी हो, जैसे मान लीजिए आपको रेज्यूमे या सीवी की टेम्पलेट चाहिए, तो यहाँ ऊपर सर्च बार में टाइप करें रेज्यूमे और उसके बाद एंटर की प्रेस करें। ये देखिए रेज्यूमे की टेम्पलेट्स आ गई हैं। इनमें से जो भी टेम्पलेट आपको चाहिए उस पर क्लिक करके आप काम कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि टेम्पलेट सर्च करते समय आपके सिस्टम पर नेट कनेक्टेड होना चाहिए। पिछले पेज पर जाने के लिए होम पर क्लिक करें। अब यहाँ पर हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर रहे हैं। ये नई फ़ाइल आ गई है। आइए अब इसमें कुछ काम करते हैं। अभी हमने जो डॉक्यूमेंट बनाया है उसे सेव करने के लिए शॉर्टकट की कंट्रोल एस प्रेस करें या फिर फ़ाइल टैब में जाकर save पर क्लिक करें। यहाँ आपको फ़ाइल सेव करने के लिए लोकेशन चुनना होगी। अगर आपको फ़ाइल वन ड्राइव में सेव करना हो तो वन ड्राइव पर क्लिक करें, पर ध्यान रहे कि आपका अकाउंट इसमें बना होना चाहिए। यदि आप माय डॉक्यूमेंट या डेस्कटॉप पर फ़ाइल सेव करना चाहते हैं तो दिस पीसी पर क्लिक करें और इनमें से जो ऑप्शन चुनना हो वो चुनें। By default file my documents में सेव होती है और यदि इन लोकेशंस के अलावा किसी अन्य लोकेशन पर फ़ाइल सेव करना हो तो ब्राउज में जाकर वो लोकेशन चूज़ करें। यहाँ पर हम ई ड्राइव सेलेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर जिस नाम से फ़ाइल सेव करना हो वो नाम दें।
और उसके बाद save पर क्लिक करें। ये देखिए, हमने जिस नाम से फाइल सेव की है वो नाम ऊपर टाइटल बार में नजर आ रहा है। अब हमें इस डॉक्यूमेंट को क्लोज करना है तो शॉर्टकट की कंट्रोल और W प्रेस करेंगे या फिर फाइल में जाकर क्लोज पर क्लिक कर देंगे। अब हम फिर से कंट्रोल और एन प्रेस करके नई फाइल ले आते हैं। इसमें कुछ टाइप कर देते हैं। अब हम इस फाइल को बिना सेव किए क्लोज करते हैं। देखिए, यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स आ गया है। यदि आपने किसी नई फाइल में काम किया है या किसी फाइल को ओपन करके उसमें काम किया है और फाइल को बिना सेव करे यदि आप उसे क्लोज करेंगे तो ये डायलॉग बॉक्स आएगा। अब यदि आपको इस फाइल में और काम करना हो तो कैंसिल पर क्लिक करें। यदि आपको फाइल सेव नहीं करना हो तो डोंट सेव पर क्लिक करें और यदि आप चाहते हैं कि फाइल सेव हो जाए तो सेव पर क्लिक करें। हम डोंट सेव पर क्लिक कर रहे हैं। हमने पहले जो फाइल सेव की थी, यदि उसे ओपन करना हो तो shortcut keys control plus O press करेंगे या फिर फाइल में जाकर ओपन ऑप्शन में यहाँ आपको रिसेंटली ओपन की गई फाइल्स की लिस्ट मिलेगी। इनमें से जो फाइल ओपन करना हो उस पर क्लिक करें और यदि उस फाइल का नाम यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा हो तो ब्राउज में जिस लोकेशन पर आपने फाइल सेव की थी वहां जाकर उस फाइल को सिलेक्ट करें। ये फर्स्ट फाइल नाम की फाइल है हमारी। इसको सिलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, ये फाइल ओपन हो गई है। अब हम इसे क्लोज कर देते हैं। आपने पहले जिस लोकेशन पर फाइल सेव की हुई है, यदि उसके अलावा किसी अन्य लोकेशन पर भी वो फाइल सेव करना चाहते हैं या फिर आपने फाइल में कोई चेंजेस या करेक्शंस किए हों और आप उस एडिटेड फाइल को किसी अन्य लोकेशन पर उसी नाम से या किसी अन्य नाम से सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए save as ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। सबसे पहले उस फाइल को ओपन करें। उसके लिए shortcut keys control O press करें। ये देखिए, अभी ये फाइल ई ड्राइव में सेव्ड है। इस पर क्लिक करें। ये फाइल ओपन हो गई है। अब इसमें जो भी चेंजेस करना हो वो किए जा सकते हैं। हमने इसमें कुछ और मैटर टाइप किया है। अब फाइल ऑप्शन में जाकर save as पर क्लिक करें और जिस भी लोकेशन पर फाइल सेव करना हो उसे चूज करें। हम माय डॉक्यूमेंट्स चूज कर रहे हैं। अब आप चाहें तो इसी नाम से फाइल सेव कर सकते हैं या फिर नाम बदलकर भी फाइल को सेव कर सकते हैं। हमने इसका नाम बदलकर फर्स्ट फाइल एडिटेड कर दिया है। अब सेव पर क्लिक करेंगे।
अब पहले जो फाइल हमने बनाई थी वो ई ड्राइव में सेव्ड है और चेंजेस करने के बाद ये जो एडिटेड फाइल है वो माय डॉक्यूमेंट्स में सेव हो गई है। MS Word 2016 के इस अध्याय में फाइल टैब के अंतर्गत आज आपने सीखा नई फाइल लाना, फाइल को save करना, फाइल ओपन करना और save as ऑप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।